कार्डियोवיस्कुलर डिजीज नूँ असी किंद्दा वदन नो रोक सक देयां या किंद्दा अहीं ना बंबारियां तो मतल़ सकत नेयां यह देभारें बहुत सारी जानकारी असी पिछली वीडियो दे विचसांजी कीती सी कुछ बची हुई जानकारी तो 40 वीडियो जो सांजी करनी है कि ओकेडियां चीजा ने जिना नूं करन दे नाल दिल दिया बमारियां दे खत्रे साडे जीवन चे कट देने बदेरी जानकारी जी पूरी वीडियो नू जरूर देखो स्टे ट्यूंद प्रसिकल दोस्तो मैं हाँ तो अड़ा nutritionist कमल दीप सिंग औजला इरुडाई nutrition तो ते आज पिछली वीडियो नूँ देखन तो बाद आज असी इस वीडियो ते आए है जो के साड़ा second part है अगर part 1 नहीं देखिया ता part 1 जरूर देखो अगर तुसी इस channel दे पहली बार आए हो ता प्लीज इस playlist दिया बाकी सार यहां वीडियो जरूर देखो ताके तो आनो topic पूरी तरह समय देविच आजाए पहली बार चैनल दे आए हो या इस channel दे content दो लाइक कर दे हो पसंद कर दे हो जो information मिल रही है ते channel नो subscribe करना ना पुलियो notification bell icon दे click करना ना पुलियो facebook instagram उपर इस वीडियो दे विच आसी डाइट दे lifestyle बारे गल कीती सी इस वीडियो दे विच आसी inflammation बारे गल करांगे inflammation जो की मेरे हिसाब ना सब तो बड़ा कारण है किसे भी देल दिया दमाग दी बमारी दा inflammation दा मतलब ओ inflammatory response होंदा या ओ ज्वलनशील response होंदा या जो के साथिया नाड़ा दे विच उत्पन होंदा जदो वसी lifestyle या diet गल्थ रख देया inflammation दे करके ही इसाठिया नाड़ा जडिया या damage होंदिया या नाड़ा ब्लॉक होंदिया या यासाठियन प्रेंदा attack होंदा है क्योंगे इसाठिय इंफ्लामेशन दे कारण नाड़ा weak भी हो जब विच भी हो जदिया थीक है So inflammation नो कितना कटाया जावे Inflammation नो body जो खत्म कितना किरया जावे इने वास्ते पहली हल के diet ता lifestyle आपा बदिया रखांगे Inflammation अपने आपका टरहेगी लेकिन कुछ चीज़ां हो भी ने जो diet lifestyle तो बद के Inflammation दे उपर सिदा सिदा असर कर दिया सो आवा जिना नो डिसकस करिए पहले नमबर ते आगया stress Stress, फिकर, चिंता चाहे हो क्रेलू है, चाहे हो पैसे पक्षू है, चाहे हो कारोबार पक्षू है चाहे हो study पक्षू है, किसे वी तरी के दि stress तो आड़ी सेहत लिहानी का रखा वदी होई stress तो आड़ी बाड़ी देवेचे कोटिसॉल हॉर्मोन उवदों दिया कोटिसॉल हॉर्मोन स्ट्रस हॉर्मोना एक लिमिट तक कोटिसॉल दी साथे सरीड नो लोड है दिया, लेकिन लोड तो ज़्यादा फिकर चिंता करांगे, ता कोटिसॉल लेवल वी जाड़ी बाड़ी दे में चाह。 होजना हुए वदे आहाया कोटिसॉल साड़े इंसुलेणों स्पाइक कर्ड़जए है शुगर कंटर होचि निंहीं होँदी जाणिधा कोटिसॉल तोर्मोन तोड ना शुरू कर्ड़ज़ए है करके कमजोरी स्रीर एक पक्षूं तो उसी देख्या हूएगा जीड़ा बंदा बहुत ज्यादा सोचदा है ना फिकर चिंता करदा वो दिन प्रति दिन सुक दाई जन्दा कमजोर हो जन्दा है क्योंके कोटिसॉल मसल ब्रेकडाउन भी करदा या इस तो अलबा कोटिसॉल साधी डाइजेशन यानी पाचन शक्ति नूँ वी कटा दन्दा या जिवे नाल साधे शरीर जो सी हल्दी खाने भी हा प्रॉपर विटामिन मिनरल शरीर तक नहीं पहुच दे क्योंके पाचन शक्ति अपने पार्टनर दे नाल अपने लाइफ पार्टनर नाल या अपनी फैमिली मेंबर्स नाल बैठके उन्हों डिसकस जरूर करो डिसकस करो ओदा हाल लबन दी कोशिश करो अगर कोई हाल है उन्हों हाल करो अगर कोई हाल नहीं है ता ओदे उपर सोचन दा होण कोई फैदा नहीं है क्योंकि ता मसला ता हल नहीं होएगा नवी बमारी लगे जाएगी हार्ट टैग हो जएगा मसला नमा खड़ा हो जाना ठीक है जिडिए प्रॉब्लन सॉल्व करो जिडिए नहीं हो सकती उदे उत्ते स्ट्रेस लेंड दी लोड नहीं है नंबर दो वर्क लोड कई लो उस वर्क लोड दा अफेक्ट होना दी सारी जीवन शैलीटे होना शुरू हो गया, सुबाद चड़ चड़ा हो गया, टैम नहीं है गा, रात नो नीद नहीं हो दी, अगर असी अपने वर्क लोड नो मैनेज करिये तरीके ना, जो तरीके या, पहली चीज, वर्क एफिशंसी अगर असी किसे चीज भी वर्तो नहीं कर दे, कोई equipment है, कोई computer है, कोई software है, जेड़ा साथे काम नों सौखा कर सागदा पर साखो हो है नहीं, उन्हों लओ, उन्हों आज ही लेके आओ, ताके ताड़ वर्क लोड कटे, तो आड़ी वर्क एफिशंसी इंप्रूव होए, जे जेड़ी कटे, लास्ट चीज जेड़ी तुसी कर सकते हैं, खास करो ना लोग कानी, जो अपना कारोबार कर देने, या जेड़ी लोग job जो over time लो दे या उना ले भी, थोड़ा जया अपने काम दे विच्चो समा अपना कटाओ, ताइम थोड़ा कट करो, ताइम कट करना हो कट जाएगी, तो उसी थोड़ा जा कट पैसा कमाल होगे, तो एक्जामपल दे तौरते, जेड़ा 15 दिना दे विचे एक वार असी बाहर डिनर कम जान दे सी सारी फैमिली ना, या आसी बारोच चीज आ ओर करके करें, आके खांदे सी 15 भी या दिना चे एक कती वारी या, ज antioxidant है, refined processed चीज़ां जरूर हैगी है, जो के सानु ऐसे ही बमार कर रही है, सो workload जो कुछ कंटेकटा हुआ हूँ अपने हफ्ते चो, इकता तो आड़ी stress better होएगी, दूसरा है अभी खर्चा जिड़ा तुसी बार ले खाने दे कर रहे हैं, उन्हों बंद करो, सो ओ भी तो आड स्टन्ट पे आनो तेन देन होए होंदे या, तो यो कहन दे आवी, कदी-कदी पी लिया करिये थोड़ी ही, में दसो होणी था तो आनो डॉक्टरा ने मरनो बचाया, तो उसी कर जाके फेश राबान दे चकर जपहे हैं, सो इना चीज़ां नो अवाइड करिये, smoking, drinking तो बच कर दाया, इना चीज़ां तो आपा, बचिये सो एवी, inflammation कर दाया, बहुत ज़्यादा जंक फूर्ड गेडाया, क्योंकि इच माड़ा तेल, माड़े मसाले, या तेज मसाले यूस किते होंदे या, जो कि सानू डाइजेस्ट नहीं होंदे ते असी बमार होंने, अक्सर व्या जिदे स्वाद करके असी शड़े नहींगे, जिदे करके असी बार-बार बमार होंने, लास्ट दो चीज़ां बहुत इंपॉर्टेंट आजी साथे वास्ते, inflammation कर ली, पहले चीज़, happy mood, यानि के खोश रहना, हमेशा हस दे रहना, सिरफ उपरों उपरों नहीं, बलके रस कटेगा, जिनना खुश होंगे, वर्क लोड वर्क लोड नहीं लगेगा, वर्क तुसी enjoy करोंगे अपना, तनों काम करणे मजाएगा, सो जिनना खुश रहोंगे, उनना ही तो अनों श्राब, या सिगरेट तबाख्व, या जंक फूड वाले पासे नहीं जाना पएगा अगर तो अड़ा मन खुश है, तुसी नॉर्मल डाल सबजी अपनी फैमिली नाल बैठके चार गला हसके करोंगे, वो तो अड़ी सेहत देवेच बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट करेगा, सो खुश रहना तो अड़ी सेहत लिए बहुत जरूरी है, कार्डियो वैसकलर इस रिस्क नॉको टांड लेए, इंफलामेशन नॉको टांड लेए, खुश रहना बहुत जरूरी है, जिनना ज्यादा चिडचड़ा पानी याँ, गुसा याँ खिजोंगे, उनने तो अड़ी सेहत ज्यादा खराब होएगी, सो लास्ट, फन हैबिट्स, फन हैबिट्स त कोई भी चीज जेड़ी तुसी फन लग दी है, तो आनू अच्छा लगदा है, तो आनू खुशी दिन दी है, ओनू हैबिट्स बना लो, ओ फन हैबिट्स बन जाएगी, आसी फन करने लेए, समा कर दे हफ्टे जेक कर दीवा, भी आज फन कर लेगे, नहीं, फन रोज करो, जेड़ी याँ चीज़ां तो आनू अच्छी याँ लग दिया, उना दी हैबिट बनाओ, लेकिन बशर्ते ओ चीज़ां तो आड़े लाइफस्टाइल याँ, डाइट नू खराब ना कर रही है, ठीक है, हो साकता कही बंद कोई बंदा सोचे के, मैंनो तो दोस्ता नाल बै अगर तो आनू केरम बोड़ खेट ना पसांदा था फैमिली चे बैठके केरम बोड़ खेट हो, दोस्ता ना बैठके केरम बोड़ खेट हो, अगर तो आनू ताज खेट नहीं पसांदा, ताज खेट हो अगर तो आनू किसे म्यूजिक देवेच या गुर्दवारे जाना प सब्सक्राइब तो आड़ी कार्डियो वैस्कुलर डिजीज दा रिस्क वी कटेगा तो दोस्तो मैं उमीद कर दा है कि तो आज दी वीडियो यह चंगी लगी होएगी फिर तो मैं तो आणू रिक्वेस्ट कर देया अगर इस चैनल दे इस प्लेडिस्ट दिया बाकी वीडियो तो आड़ी बहुत इंपॉटन्ट है तो आड़ी जानकारी तो आड़ी सेथ तो आड़ी अपने हाथ जागर तो आणू खुद नो जानकारी होएगी तो उसे अपनी सेथ ज्यादा ख्याल रख सक देया मेरे नाल जुड़े रहन बासते सब्सक्राइब करो यूट्यूब च शेयर करोंगे आपमा तो आणू मिलांगे अगली वीडियो दे विच जे दे विच मैं होन डाइट दे पक कुछ होर तो आड़ी नाल डिसकस करने हैं हाथ डिजीज जिना लोका नो देल लिया बमारिया उना दे बारे कि मैं आपमा अपनी डाइट नो होर बैटर कर सक देया